हलो डियर स्टुडेंज आज हम आपके सामने बात करने वाले स्टाटिस्टिक्स के बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक जो कि है काल पियर्सन्स माथड ओफ इसक्यूनेस इसके प्रैक्टिकल प्रॉब्लम की बात हम करना चाहते हैं यदि आप सीखना चाहते हैं कि काल पियर तो गाइस देस डॉक्टर विनीता रोडा स्वागत है आपका डॉक्टर विनीता रोडा की क्लास में और चलते हैं आज की क्लास में तो सबसे पहले एक प्रश्न में आपके सामने लेना चाहरी हूँ जिससे आपको ये कंसेप्ट और क्लियर होगा इससे पहले मैं बता दू हैं या फिर आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक देख सकते हैं तो गाइस काल पियर्सन के मैथड की लिए हमें आज जब क्यूशन में लिया है वो कुछ इस तरह से कि निमलिकित सूचना से ग्यात कीजिए कि कौन सा वर्ग अधिक विशम है यहां मैं स्ट जातियता की बात करनी है तो हमें कोफिशन्ट ओफ वेरियेशन यानि सीवी का कैलकुलेशन करना होगा लेकिन जब हम विशमता की बात करना चाहते हैं यह पूछा जाता है कि कौन सी सीरीज अधिक विशम है तो डोंट किट कन्फ्यूज आपको विशमता की बात हो रही है तो आप सिंपली काल पियरसन मैथर से इस क्यूनेस का कैलकुलेशन कर दीजिए तो देखिए यहाँ पर कुछ इस तरह से है ग्रूप X और ग्रूप Y दिया हुआ है आपको डिफरेंट डेटा गिवन है यहाँ मैं आपको बता दूँ को हमें काल पियरसन मैथर से विशमता ग्याद करनी होगी प्रशन में साइलेंट है लेकिन यदि प्रशन साइलेंट है तो हम काल पियरसन मैथर से काम करना होगा तो देखिए यहाँ पर सिरीज को मैंने सिल्यूशन किया है थोड़ा हमारी सुवीधा के लिए मैंने यहाँ पर सीरियल नंबर लिख दिये हैं अरेंज करते वक्त बहुलक निकालना मुश्किल है देखिए दो दो बहुलक यहां पर है यहां मोड का कैलकुलेशन मुश्किल है इसलिए हम यहां काल पियर्सन से विशमता कैलकुलेट करने के लिए हम इसक्यूनेस इस इक्वल टू 3 X बार माइनस M का फर्मूला यूज में या आप जरूर से ध्यान रखे यदि Z कैलकुलेट करना मुश्किल है तो हम मीडियन की साहता से भी इस क्यूनेट कैलकुलेट कर सकते हैं तो देखिए मैंने मीडियन कैलकुलेट करना है इसलिए सिरीज को अलरेडी ही असेंडिंग ओर्डर में अरेंज करके रखा है क्योंक आसे Y सिरीज में मैंने Y बार की कैलकुलेट कर ली है सिग्मा Y अपॉन एन और इस तरह से हमें Y बार मिला है 20, Y बार it's the Y सिरीज का समानतर माध्य अर्थमेटिक मीन और X सिरीज के लिए अर्थमेटिक मीन हमने कैलकुलेट किया है 110, तो गाइस ये 110 या 20 हमें किस काम में क्यालकुलेट करते हैं तो इस क्यूनेस में हमें गुणांक की गणना करनी होती है यदि हम देखना चाहते हैं कि किसमें विशमता अधिक है तो गुणांक की गणना करने के लिए हमें डिवाइड़ बाइ स्टेंडर डिविएशन करना होगा तो इस स्टेंडर डिविएशन को हमें calculate करना होगा x bar हम calculate कर चुके हैं standard deviation की गढ़ना हम कर लेते हैं देखे x minus x bar यानि हमने सभी x values को उसके x bar यानि 110 से minus करना होगा तो चलते हैं हमें plus minus का ध्यान रखना है 100 minus 110 minus का 10 0 minus का 10 minus का 5 minus का 5 minus का 3 minus 1 plus 3 plus 8 plus 11 and plus 12 इन सबकी total हम को requirement नहीं होगी आप एक बार total करके जरूर देख लीजेगा यदि हम original mean से deviation calculate करते हैं students ध्यान दीजिए तो इसका sigma dx is equal to 0 ही आना चाहिए यदि 0 आता है तो आप बिलकुल सही है यहाँ पर यदि 0 नहीं आता है तो आप फिर से एक बार calculation कीजिए कहीं कुछ mistake होगी now dx square की बात करते हैं जल्दी से यह हम सारी dx यानी जो हमने deviation calculate किये हैं उन deviation के square हम कर रहे हैं और यह square करना बहुत आसान है यह हमने square calculate कर लिए हमें इन सब की total चाहिए यह total मैंने पहले ही निकाल कर रखी है समय बचाने के लिए तो यह total आ जाती है 598 तो देखें हमें sigma dx square की value मिल गई है तो अब हम standard deviation calculate कर सकते हैं जिसका formula है sigma dx square upon n हमारा sigma dx square जो है वो है 598 upon n हमारा है 10 तो हमारा standard deviation जो calculate हुआ है वो कुछ इस तरह से 59.8 का under root तो देखें 59.8 का under root हम करते हैं और 59.8 का under root जो हमें मिल रहा है वो है 7.733 तो गाइस इस तरह से हमने standard deviation भी calculate कर लिया x भार भी calculate कर लिया अब जल्दी से हम बात कर लेते हैं median की value पर क्योंकि मैंने कहा है कि हमें z calculate करना मुश्किल है तो इसलिए हम median calculate करते हैं और क्योंकि individual series है तो individual series का हमारा formula n plus 1 divided by tooth value तो n हमारे पास है 10 plus 1 divided by 2 यानि 5.5th value की हम बात करेंगे देखे 5.5th value हमारी क्या रहती है हमें पांचवा और छटा item लेना होगा पांचवा और छटा item 107 और 109 और क्योंकि हमें 5.5th item चाहिए तो ऐसी सिती में 107 और 109 का average हम निकाल लेंगे तो हमारा यहाँ पर जो median बन रहा है वो median है हमारा क्योंकि हमें item चाहिए तो हमारा median जो बन रहा है वो 108 हुआ ध्यान से समझेगा क्योंकि 5.5th item है तो हमें पांचवी और छटी item का average निकाल लेना होगा और यह average जो हमारा बन रहा है 108 तो गाईज हमारे पास तीनों ही value मिल चुकी है इन तीनों ही value से हम Jx निकाल देते हैं coefficient of skewness calculate कर लेते हैं यह कुछ इस तरह से देखेगा 3 x bar है हमारा 110 minus m हमारा 108 divided by standard deviation है हमारा 7.733 इसको calculate करते हैं और calculation करने के बाद जो value हमें मिल रही है वो है हमारी 0.776 तो guys यह हमारा skewness का A series जो हमारी x series है उसकी coefficient of skewness हमने calculate किया यही सारा काम आप y series के लिए भी कीजिए तो जल्दी से शुरू हो जाता है x bar हम calculate कर ही चुके हैं 20 और deviation calculate करते हैं y minus 20 से यह जो y series है उससे हम deviation calculate करें minus का 5 minus का 4 minus का 3 minus का 3 minus का 2 plus का 1 plus का 2 plus का 3 plus का 5 plus का 6 यह हमारा 0 होना चाहिए यदि यह 0 है तो हमारा सारा calculation सही है square करते है 25, 16, 9, 9, 4, 1, 4, 9, 25, and 36 इसका total हमारा होता है 138 now value रखिए 138 divided by n है हमारा 10 हमने यहां इसे calculate किया 13.8 का under root आप calculate कर लीजे 13.8 का under root जो होगा वो होगा 3.715 तो guys यह हमारा standard deviation भी calculate हो गया जल्दी से हम calculate करते हैं median n plus 1 divided by 2 वही हमें 5.5 आइटम देखना है तो देखे यहां पर 5th और 6th आइटम जो हमारा Y सीरीज में है 18 और 21 18 और 21 का average निकाल दीजे तो 18 और 21 का average जो बैठता है वो 19.5 होता है ध्यान दीजेगा क्योंकि हमारा 5.5 आइटम है guys तो ऐसी सितिती में हमें पांचवे और 6 जो आइटम है उसका average निकाल देंगे वो हमारा median calculate होगा तो हमें सारी values मिल गई है value में हम मान रखते हैं 3 x bar है हमारा 20 minus m है 19.5 divided by standard deviation जो हमारा है वो है 3.715 तो देखे इस तरह से विशमता गुणांग जो हमारा calculate हो रहा है वो 0.404 है तो guys देखे यहाँ पर कौन सी सिरीज अधिक विशम है या आपको पता चल ही रही होगी हमारी x सिरीज की विशमता 0.776 है जबकि y सिरीज की विशमता 0.404 है तो आप उत्तर देंगे कि सिरीज x अधिक विशम है और यही आपका आंसर होगा तो यह इस तरह से हमने individual सिरीज में skewness को देखा अब हम बात करते हैं यदि हम continuous सिरीज में यदि skewness calculate करना चाहें तो एक examination question मैंने आपके सामने लिया है और यह question कुछ इस तरह का variable यहाँ पर दिये हुए है frequency यहाँ पर दिये हुई है variables जो दिये हुए वो कुछ इस तरह से थे exam में 2011 JNVU का question है 20.5 से 23.5 का 17 frequency then minus 26.5 की frequency 193 यह minus नहीं है यह कुल है कि इस सिरीज को coordinate करना है तो यहाँ पर students confused हो सकते हैं कि यह minus की value क्यों है क्योंकि यहाँ पर हम देखकर पता लगा सकते हैं कि यहाँ variable कुछ इस तरह का है तो यह minus नहीं हो सकता तो ऐसी सिती में हमें जिस तरह से series बनानी होगी standard format में वो कुछ इस तरह की होगी देखे 20.5 से 23.5, 23.5 से 26.5, 26.5 से 29.5 and so on मैंने इस question को solve करके ही रखा आपके सामने ज्यादा हमारा time consuming ना हो frequency as it is ही उतार लिये क्योंकि question में किसी तरह का more than और less than नहीं है इसलिए चिंता मत कीजिए हमने frequency को उतार लिया उसका total भी निकाल लिया mid values की requirement हमें होगी क्योंकि हमें x bar calculate करना होगा तो x bar के लिए guys formula लगाईए sigma fx upon n या sigma f तो देखे fx calculate करने के लिए हम यह हमारी x values जो की mid value है और उनको frequency से आपस में multiply करते चलिए आपस में multiply करने के बाद आपकी fx की value आएगी और इसका total मैंने यहां निकाल लिया है guys मैं आपको बताना चाहती हूँ कि कई सारे statistics में methods available हैं जिनकी साहता से इन संख्याओं को कम किया जा सकता है जिसे step deviation method भी कहते हैं लेकिन क्योंकि हमें calculators allowed होते हैं तो इसी इस दिनी में आप अपने एक method जो आप continuous follow करते हैं जिसे आप practice करते हैं उनी ही methods को आप continue रखिए calculator से यदि आप काम करते हैं तो बहुत ज़्यादा परिशानी नहीं होती है इसलिए संख्याओं से गबराइए मत बहुत ज़्यादा methods को सीखने से अच्छा है का आप एक method को ही continue follow करें उसी ही practice डाले तो मैंने उनी method से ही काम किया है जो मैंने अपने videos में आपको समझाए है ये simple arithmetic method sigma fx upon sigma f की बात किया और इस तरह से हमने जो x bar calculate किया है वो है 28.182 now x bar हमारा calculate हो चुका है अब हमें standard deviation calculate करना है तो क्यूंकि हमारा x bar points में है fraction में है तो ऐसी इस्तिती में हमें standard deviation calculate करने के लिए shortcut method use में लेना होगा shortcut method के लिए मैंने अपने videos आपको बताय हुए है हमारे channel के business statistics की playlist में आप जाकर देख सकते हैं कि किस तरह से standard deviation calculate होगा उन सारे videos को आप go through जरूर कीजिए तो यहाँ पर हम standard deviation calculate करने के लिए deviation ले रहे हैं a हमने 28 लिया है तो इस तरह से देखिए x minus a x है हमारा mid value 22 minus 28 25 minus 28 28 minus 28 31 minus 28 34 minus 28 37 minus 28 कुछ यह सारी values हमारे पास आए गई है और क्यूंकि हमने shortcut method से assume mean से deviations लिए हैं इसलिए deviation हमारा sigma total 0 नहीं आएगा क्योंकि assume mean से deviation है original mean से नहीं तो इसकी total हमने यहाँ पर ले ली है 9 इसकी फिलाल हमे requirement नहीं है हमारी requirement यहाँ है यानि अब हमें f dx calculate करना होगा frequency और deviation का multiplication देखिए हमारी frequency है यह इन frequency के column को आप ध्यान रखे और साथ में हमारे यह deviation के column को आप ध्यान रखे आपस में values को multiply करते जाए calculator आपके पास है तो डरने गबराने की जुरत नहीं है इन figures को आपस में आप multiply करते हुए चलेंगे तो इस तरह से f dx हमारे पास निकल कर आ गया और इसकी total मैंने लगा ली है 153 now f dx square f dx square की requirement भी हमें standard deviation के formula में होगी इसलिए मैं आपको बताना चाहते हूँ f dx calculate करने के दो तरीके हो सकते हैं या तो आप deviation का square कर लीजिए और उसको frequency से गुणा कर लीजिए या दूसरा तरीका यह है कि यह जो f dx आपने निकाला है उस f dx को फिर से deviation से गुणा कर लीजिए यह थोड़ा ज़्यादा आसान रहेगा इसलिए मैंने इन दोनों columns को आपस में गुणा करते हुए यह सारी values निकाल ली है यहाँ minus minus plus हो जाता इसलिए plus नहीं लिखा है guys students ध्यान जरूर दीजेगा क्योंकि यहाँ पर एक हलका सा एक simple सा minus भी हमारे पूरी संख्याओं का खेल बिगाड सकता है इसलिए plus minus की संख्याओं का बहुत अच्छे से ध्यान रखते हुए calculation आपको करना होगा तो मैंने यहाँ f dx square निकाल दिया और इसकी total रही 5877 तो देखिए standard deviation की formula में हम रखते standard deviation का हमारा formula है sigma f dx square upon sigma f minus sigma f dx upon n का whole square यहाँ n की जगे हम sigma f भी कर सकते हैं कोई issue नहीं है यहाँ क्योंकि हम shortcut method यूज ले रहे हैं इसलिए मैंने shortcut method का formula लिया है assume mean से calculation की है इसलिए shortcut method का formula संख्याएं डाली है हमने यह सारी values put की है इन values को put करने के बाद formula को solve किया तो कुछ इस तरह से formula solve करना मैं आपको बता देती हूँ सबसे पहले आप 153 divided by 840 करिए जो भी value आती है उसका square कर दीजिए यह square करने के बाद हमारी जो value रहेगी वो 0.33 directly 5877 को 840 से divide कर लीजिए और जो value हमारी है 6.99 आपस में इन्हें पहले minus करिएगा और फिर इनका under root निकालिए तो हमारे पास जो value आएगी वो 2.58 तो इस तरह से हमने standard deviation भी calculate कर लिया आप बात आती है z की क्योंकि continuous series है तो हमें z calculate करना आसान है इसलिए हम median वाले formula पर नहीं जाएंगे z calculate किया जा सकता है तो देखे z calculate करने के लिए सबसे पहले मुझे by inspection modal class मैंने निकाल ली है modal class से मतलब जो सबसे ज़्यादा frequent हो जिसमें सबसे ज़्यादा heavy frequency हो तो ये 3.99 सबसे बड़ी frequency के साथ मैंने इसे modal class identify किया है और modal class identify करते ही मुझे F0 F1 और F2 का requirement होगा मेरी business statistics नाम की playlist में modal कैसे calculate करते हैं इसके बारे में पूरी बात की गई है आप उसे जरूर से समझें तो यहाँ पर मैंने identify कर लिया है मेरा F0 है 193 F1 है 399 और F2 है 194 तो guys अपने formula में मैंने value रखी है Z का formula L1 प्लस F1 माइनस F0 divided by 2 F1 माइनस F0 माइनस F2 multiplied by I value put की है value put करने के बाद ध्यान दीजेगा ढंग से value put कीजिए आपका question गलत नहीं होगा यहाँ पर value put करने के बाद इसे solve कीजिए सबसे पहले अंश यानी numerator को solve करते हैं 399 में से 193 को माइनस करिए और 3 से multiply कर लीजिए now denominator को solve करें तो 399 को 2 से गुना कर लीजिए और उसमें से 193 और 194 माइनस कर लीजिए अब जो value यहाँ पर और यहाँ पर है उसे आपस में divide करिए divide करने के बाद हमें जो value मिलेगी वो 1.50 26.5 हमारे पास already है now इस तरह से जो z calculate हुआ है वो है हमारा 28 तो guys जल्दी से हम skewness निकाल देते हैं coefficient of skewness हमें निकालना है x bar minus z divided by standard deviation value put कीजिए value put करने के बाद जो हमारा final answer बनता है वो है 0.069 तो guys यदि इस वाले प्रशन में हम विशमता गुणांक की बात करते हैं तो विशमता गुणांक जो हमारा answer रहा है वो है 0.069 तो guys इस तरह से आज हमने सीखा कि किस तरह से आप individual series में और continuous series में विशमता की गणना कर सकते हैं काल पियरसन मैथर से यदि आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो हमारे वीडियो को लाइक करें जाज जादा शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी न भूले थैंक यू गाइस थैंक यू सो मच